नमस्कार दोस्तों, TATA ग्रुप की एक और कंपनी ने पेश किए तिमाही नतीजे, कितना बढ़ा मुनाफा, आगे सारा चीज़ बताया जाएगा। दोस्तों, जून तिमाही के दौरान कंपनी का मुनाफा सात सौ चौरानवे दशमलव छः करोड़ रुपए से बढ़कर नौ सौ बहत्तर दशमलव पाँच करोड़ रुपए पर पहुँच गया है। वहीं रेवेन्यू चौदह हज़ार चार सौ पंचानवे करोड़ रुपए से बढ़कर पंद्रह हज़ार दो सौ तेरह करोड़ रुपए पर पहुँच गया है। TATA पावर ने बुधवार को शेयर बाजार बंद होने के बाद अपने नतीजे जारी कर दिए। कंपनी के मुनाफे में 22 फीसदी से ज़्यादा की बढ़त देखने को मिली है। वहीं कंपनी की आय पिछले साल के मुकाबले पाँच फीसदी बढ़ गई है। एबिटडा में साल दर साल पचहत्तर फीसदी की तेज उछाल देखने को मिला। मार्जिन भी पिछले साल के मुकाबले काफ़ी बेहतर रहे हैं। कंपनी के लिए ये लगातार पंद्रहवीं तिमाही रही, वहीं उसके मुनाफे में बढ़त देखने को मिली है। बुधवार को कारोबार में स्टॉक करीब आधा फीसदी की बढ़त के साथ बंद हुआ। कैसे रहे ति, तिमाही नतीजे? कंपनी के द्वारा जारी आंकड़े के अनुसार जून तिमाही के दौरान कंपनी का मुनाफा सात सौ चौरानवे दशमलव छः करोड़ रुपए से बढ़कर नौ सौ बहत्तर दशमलव पाँच करोड़ रुपए पर पहुँच गया। वहीं रेवेन्यू चौदह हज़ार चार सौ पंचानवे करोड़ रुपए से बढ़कर पंद्रह हज़ार दो सौ तेरह करोड़ रुपए पर पहुँच गया है। एबिटडा एक हज़ार छः सौ तिरासी करोड़ रुपए से बढ़कर दो हज़ार नौ सौ तैंतालीस करोड़ रुपए पर पहुँच गया है। मार्जिन उन्नीस दशमलव चार फीसदी पर रहा, जो कि एक साल पहले ग्यारह दशमलव छः फीसदी पर पहुँच गया है। कुल खर्चे घटने से मुनाफे में दिखी बढ़त। आय में पाँच फीसदी बढ़त के मुकाबले मुनाफे में बाईस फीसदी बढ़त की मुख्य वजह कंपनी ने कुल खर्चे में में आई कमी है। आंकड़ों के अनुसार कंपनी के कुल खर्चे चौदह हज़ार छः सौ साठ करोड़ रुपए से घटकर चौदह हज़ार तीन सौ चौरासी करोड़ रुपए रहे हैं। इसमें से भी सबसे ज़्यादा असर फ्यूल कॉस्ट घटने का रहा है। तिमाही के दौरान फ्यूल कॉस्ट पिछले साल के मुकाबले चार हज़ार दो सौ पंद्रह करोड़ से घटकर तीन हज़ार चार सौ तिहत्तर करोड़ रुपए पर पहुँच गई। कैसा रहा स्टॉक का प्रदर्शन? आज शेयर करीब आधा फीसदी की बढ़त के साथ 235 के स्तर पर बंद हुआ है। कारोबार के दौरान स्टॉक दो सौ सैंतीस दशमलव चार के स्तर पर पहुँचा था। स्टॉक का साल का उच्चतम स्तर दो सौ इक्यावन का है।